हाल ही में इंडस्ट्रियल और डोमेस्टिक सेक्टर्स में Submersible Pumps की Versatility यानी कि विविध कार्य कर पाने की क्षमता और इनकी विश्वसनीयता की वजह से मार्केट शेयर्स में अच्छी बढ़ोतरी हुई है। इन्हें किसी प्राईमिंग की जरूरत नहीं होती, इनमें जल्दी Cavitation का Issue भी नहीं होता है और ये बहुत ही एफिशिएंट होते हैं। Submersible pump एक सेंट्रीफ्यूगल टाइप पंप है। आप देख सकते हैं कि इंपेलर्स किस तरह से बाहर की तरफ पानी फेंक रहे हैं। Impeller blades backward curved type के होते हैं। यहाँ पर कई सारे इंपेलर्स एक ही शाफ्ट से कनेक्टेड हैं और इस शाफ्ट को एक इंडक्शन मोटर घुमाती है। पानी इंपेलर की आई से एंटर करता है और सेंट्रीफ्यूगल एक्शन की वजह से बाहर की तरफ फेंका जाता है। इस तरह से पानी के पार्टिकल्स को काइनेटिक और प्रेशर एनर्जी दोनों मिलती है। अब हमें इस आउटलेट वाटर को अगले इंपेलर तक कुशलतापूर्वक पास करने की जरूरत है। इस पर्पस के लिए एक स्टेशनरी डिवाइस, जिसे डिफ्यूजर कहा जाता है, का इस्तेमाल होता है। आप देख सकते हैं किस तरह से इंपेलर से बहता हुआ पानी डिफ्यूजर में एंटर होता है। डिफ्यूजर इस इनलेट वाटर को डिफ्लेक्ट करके अगली इंपेलर स्टेज के लिए तैयार करता है। अगले इंपेलर को इस डिफ्यूजर के आउटलेट के साथ कनेक्ट किया जाता है। इन जुड़े हुए इंपेलर्स की सीरीज हर स्टेज पर प्रेशर गेन को कई गुना बढ़ा देती है। यही वजह है कि Submersible pump इतना ज्यादा प्रेशर हेड प्रोड्यूस करते हैं। इस तरह से पंप किया गया पानी Submersible pump की एक नॉन स्लैम चेक वॉल्व से पास होता है। वाटर हैमर का Issue इस नॉन स्लैम चेक वॉल्व के इस्तेमाल से प्रभावी ढंग से कम हो जाता है, जो कि ऊंचाई तक पंप करने यानी हाई एल्टीट्यूड पंपिंग करने में काफी बड़ा Issue होता है। चलिए अब Submersible pump के सबसे आवश्यक मूवर पर फोकस करते हैं। इंपेलर्स को रन करने के लिए आमतौर पर एक इंडक्शन मोटर का इस्तेमाल होता है। इंडक्शन मोटर का पावर सप्लाई एक स्टेटर को दिया जाता है, जो कि सिंगल फेस या थ्री फेस हो सकता है। ऑपरेशन के दौरान मोटर बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करती है और इस वजह से उसे ठंडा करने के लिए पानी या तेल से भरा जाता है। मोटर के आसपास लगातार सर्कुलेट हो रही कूलेंट जैकेट ये निर्धारित करती है कि मोटर कभी भी ओवरहीट ना हो। आप देख सकते हैं कैसे नीचे की तरफ लगा हुआ ये छोटा इंपेलर कूलेंट के इस सर्कुलेटिंग फ्लो को बनाए रखता है।
इस पूरे इंपेलर मोटर असेंबली को वर्किंग फ्लूइड में डुबाया जाता है। इसका मतलब ये कि पारंपरिक सेंट्रीफ्यूगल पंप की तरह Submersible Pump में प्राइमिंग की जरूरत नहीं होती है। एक और बड़ा इशू जो आमतौर पर सेंट्रीफ्यूगल पंप में होता है, वो होता है Cavitation का Issue. इसके होने की मुख्य वजह होती है सक्शन साइड पर प्रेशर कम होना। Submersible Pump में पानी को पुल करने की जगह पुश किया जाता है और ये सिस्टम में नेगेटिव प्रेशर हेड के चांस को कम कर देता है, जिस वजह से Cavitation का Issue नहीं होता है। High pressure head, flow rate विशिष्टता और पानी में पूरी तरह डूबे रहने की काबिलियत Submersible Pumps को बोरवेल लिफ्टिंग, फायर फाइटिंग और ऑयल वेल लिफ्टिंग के लिए एक बढ़िया चॉइस बनाती है। विश्व के 90% ऑयल वेल्स को एक किफायती फ्लो रेट हासिल करने के लिए किसी तरह की आर्टिफिशियल लिफ्ट की जरूरत पड़ती ही है। Submersible Pump के इंपेलर और डिफ्यूजर सेक्शन में नैरो फ्लो रीजन नहीं होता है और ये तथ्य Submersible Pumps को वेस्ट वाटर पंपिंग और बहुत गाढ़े फ्लूइड्स लिफ्ट करने के लिए भी एक अच्छी चॉइस बनाती है। और तो और स्पेशलाइज्ड डिजाइन के साथ Submersible Pumps को स्लरी पंपिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। प्लीज सपोर्ट बटन पर क्लिक करके हमारे सपोर्टर्स में से एक बन जाइए। Thank you.